ये कहानिया है कैसी अभी नेत्री की जब वो बॉलिवुड में आई तो बारिश के सीन्स के साथ इसका नाम चुड़ गया इसे देखकर हीरो नंबर बन ने भी कहा कि अन्गना में बाबा दुआरे पे मा कैसे आई गोरी तोरे घर मा नाम है इनका शिल्बा शरोटकर जन्म हुआ था 20 निवंबर सन 1979 में इनकी छोड़ी बेहन है मिस इंडिया नमरताश शरोटकर इनकी दादी मिनाशी शरोटकर एक जानी मानिया भी नेत्री रही और इन्होंने हंगामा मचा दिया था मास्टर विनाय के फिल्म में जब ये स्व वर स्क्रीन पर शिल्पा शिरोटकर जब एक टीनेजर ही थी तब रमेश सिप्पी की फिल्म रशाशार में नजर आई थी साल था सन 1989 मिन्हों चकरवर्ती और एखा इनके साथ थे इस फिल्म में इन्होंने एक अंधी लड़की का करदार निभाया था 1990 में अनल कपूर की फिल्म किशन करहिया में भी ये नजर आई थी फिराएं तरी नेत्रा, हम, खुदा गवा और आखें इन फिल्मों ने तो कमाल ही कर दिया था वहचान, कोपीकिशन, बेववासनम, नित्युदन, हर जगा शिल्पा शिरोटकर अपना सिक का जम आती जा रही थी मेंथन शिक्रबर्दी के साथ तो शिल्पा शिरोटकर ने नौ फिल्मों में काम किया कुछ प्रोडूसर डिरेक्टर्स के साथ इनका नाम जोडने की कोशिश की गई लेकिन सन 2000 में शिल्पा शिरोटकर ने वो काम कर दिखाया जिसकी कोई उमीद ना कर रहा था शिल्पा शिरोटकर तेरा बरस के लिए हिंदुस्तान से दूर चली गई बॉल्यवूड फिल्म इंडस्ट्री को इन्होंने अलवेदा कह दिया शादी कर लिए इन्होंने आपरेश रंजीत से जो कि एक बैंक कर रहे शादी करके ये चली गई निधरलेंड्स वहाँ से फिर गई न्यूजिलेंड और सन 2003 में इन्होंने एक बेटी को जरन दिया नाम रखा अनुश्का पर बहुत बरस तक बहार रहने के बाद इन्हें लगा ये जाना होगा वापस और अपने परिवार के साथ ये हिंदुस्तान की सरजमी पर लौट आई आने के बाद इन्होंने टेलिविजिन का रुख किया लेकिन गोविंदा चंकी पांडे मितुन चक्रवर्ती इन सब के साथ ये पार्टी करती नजर ना आई ये बाद भी गौड करने लायक है ये कभी भी बहुत मशूर हेरों नहीं बनना चाहती थी इसलिए इन्होंने विंटर्स हेर्ड्रेसिंग अकाडमी से हेर्ड्रेसिंग का कोर्स किया था जब ये आकलन में थी तब ये प्रफेशनल हेर्ड्रेसर की तरह काम करती थी उसके ब इनके सहीलिया रही मधूव और माधूरी दिक्षे इनकी बहें नमता शिरोटकर और महेश बाबू हिंदुसाने फिल्म इंडस्ट्री की सबसे मजबूत जोडियों में सिगने जाते हैं शिरोटकर ने बहुत कम समय में बहुत कम माल का काम कर दिखाया चाहे इनके बारिश वाले सीन थे या फिर फोक डान्स या एमोशनल हर मामले में शिरोटकर सबसे आगे साबित हुई